हलो दोस्तो मैं आरिफ और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इंटरनल एसेस्मेंट जो S.O.L. के हो रहे हैं इसकी लास्ट डेट 10 दिसंबर थी जिसको बढ़ा कर 15 दिसंबर कर दिया गया है इसको आप कैसे चेक कर सकते हैं इसके लिए आपको अपना पेज लोग इन करना होगा जैसे कि मैं लोगिन करके रखा हुआ है और आपको होम पे आना है और जैसे आप होम पे आएंगे तो अपने 8 course enrolled पे जाईए जो भी आपका 8 course है 7 course है जो भी इन्रोल्ड है और आप इधर नीचे आएंगे जो भी आपका कोर्स है उसको लॉंच करेंगे जैसे आप लॉंच करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको दिख जाएगा तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं जो की 28 अगत 2023 से स्टार्ट हुआ था वो 15 दिसंबर 2023 रात 11 बज़ के 55 मिनट तक ये टाइमिंग रहेगा इस दिन के बीच में इनके अब 5 दिन का एक्स्टेंशन आपको मिल गया है और जिन भी स्टुडेंट का अभी तक इंटरनल असेस्मेंट नहीं हुआ है वो इंटरनल असेस्मेंट अपना आराम से दे आज जो है server issue के चक्कर में क्या हो रहा है कि assignment submit नहीं हो पा रहे हैं तो आप panic ना हो इसके लिए आपको अगर किसी परकार के दिक्कत आ रहे हैं तो आप SOL के जो north campus में office है उसमें जाना है room number 20 या 21 में इसमें आपको login related issues clear कर दिये जाएंगे इसके अलावा कुछ guidelines आई है वो मैं आपको बता देता हूँ guideline यह है important guidelines जो कि आप mobile में किस तरीके से इस examination को यनकी जो internal assessment test को कैसे दे सकते हैं तो जो भी हम chrome browser पर या फिर जिस पर भी दे रहे हैं तो उसको update कर ले पहले तो ठीक हैं अगर updated नहीं है और इसके लाव आप जो दूसरा भी जो browser आज कल जो microsoft age है या फिर जो भी browser है उस पर check कर सकते हैं दूसरा इसमें make sure pop up block is disabled तो यह भी blocker जो है इसको disabled करना है और इसमें आप जो है तीसरी जो चीज है वो है internet connection और चोथी चीज जो है आप जो है multiple tab जो भहुत सारे tab खोल के रखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच तो आपको सिर्फ एक ही tab खोलना है उसी में आपको submit करना है और 45 minute तक आप continuously assignment देने पर focus करें यह जो guidelines जारी हुई है आप इनको follow करें किसी भी परकार के अगर कोई दिक्कत होती है login से related तो मेरी videos है login related उसमें आप देख सकते हैं और पासवर्ट किस तरह करना है ID का कैसे डाउनलोड करना है तो आप अभी basically जो है panic ना हो और 15 तारीक तक आप assignment दे सकते हैं ओके थैंक यू